बात कुरोना से लड़ाई लड़ रहे बिहार के दर्भंगा मेडिकल कॉलेज की दर्भंगा मेडिकल कॉलेज पीमसीच पटना के बाद दूसरा सबसे पुराना अस्पताल है लेकिन ये अस्पताल बदहाली की मार जहिल रहा है चारों तरफ गंदगी का अमबाद लगा हुआ है अस्पताल के आसपास पानी भरा हुआ है जानवर अस्पताल के आसपास टहल रहे है अस्पताल के अंदर की विवस्था भी बहुत चिंता जनक है अस्पताल को लेकर ना सर्फ मरीज सवाल उठा रहे हैं बलक Bernie काम कर रहा है स्वास्तकरमी भी इस्पताल की विवस्था के सामने लाचार है यहाल उस इस्पताल का है जहां आसपास के जिले के मरीज को दरभंगा बेडिकल कॉलीज रिफ़र किया जा रहा है दर्बंगा में कोरोना मरीजों के मेडिकल कॉलेज की नई बिल्डिंग में शिफ्ट किया गया है लेकिन नई बिल्डिंग के आसपास के स्थिती भी वैसी ही है जैसी पुरानी इमारत के सामने थी हम आपको दो तस्वीरे दिखा रहे हैं कि बिहार में कोरोना के लड़ाई में के बीच मरीजों का इलाज कैसे बड़ी चुनोती बना हुआ है दर्भंगा मेडिकल कॉलेज की तस्वीर आप देख रहे हैं एक तरफ हम कोरोना को हराने की कोशिश कर रहे हैं दूसरी तरफ दरभंगा मेडिकल कॉलेज की जो इमारत है, वहां का हाल आप देख लिजे क्या है? एक तरफ पुरानी बिल्डिंग की तस्वीर आप देख रहे हैं और दूसरी तस्वीर जहां पर नई बिल्डिंग में लोगों को शिफ्ट भी किया गया है, वहां पर भी क्य इंफ्लो हो जाता था पेशेंट्स का तो कुछ घंटों के लिए 5-6 पेशेंट्स रहे हैं उसमें पाइप ऑक्सिजन सप्लाई थी डॉक्टर्स देखते थे उसके अलावा कभी भी उस बिल्डिंग में कोविड वाट का संचालन नहीं किया ना पावंदी हो ना कोई हद हो हो तो बस खुद बनाई सरहद हो ये मुहिम है पर्तों में छिपे हर सच के तलाश की सियासत पर रखी पहनी नजर और आख की खबरों के दुनिया में एक जिम्मेदार आवास की जुर्म और जुर्म के खिलाफ हर बेबस के लिए इंसाफ की जब कोई हद नहीं इंसामियत के लिए जजबात की जब कोई हद नहीं खुश्यों और खाब की तब कोई हद क्यों हो नए नजर्गे और बदलाओ की तोड़ के हदों के ताले नए सपनों को पाले बांधे सब को एक धागे आप को रखे आगे ABP News